Hello everyone, this is UTKARSH Shukla from UTKARSH EDUCATION. UPSC UPPCS mains exam writing practice series में आज सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित जो प्रीवियस क्वेश्चन पीसीएस और UPSC में पूछे गए हैं उन सवालों को देखेंगे। उन सवालों से हम अप्रोच को समझने की कोशिश करेंगे। मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि सवालों को किस तरह से लिखा जाता है। उसके बाद मैं चाहूँगा कि आप लोग मेरी अप्रोच को फॉलो करके answer writing करें और मुझे उसकी फ़ोटो टेलीग्राम पे भेजें जिससे मैं उन्हें चेक कर सकूं। आइए अब बिना समय बर्बाद के पढ़ना शुरू करते हैं। अगर आपको इस वीडियो से कुछ मदद मिले then please subscribe my YouTube channel and support me, it's free. Question UPPCS में 2020 में आया था, जीएस वन में 8 अंक का था और 125 शब्द का था कि हड़प्पा सभ्यता काल में शहरी नियोजन पर टिप्पणी लिखी है। ओके, शहरी नियोजन पे बस टिप्पणी लिखी है, क्वेश्चन आया था। इस सवाल को सॉल्व करने से पहले महत्वपूर्ण शब्द समझिए। हमसे हड़प्पा सभ्यता से पूछा गया है, शहरी नियोजन के बारे में ही लिखना है और टिप्पणी करनी है। टिप्पणी का अर्थ होता है कि उसको आपकी समरी, आपको उसकी एक समरी सी बतानी है कि ये ये हुआ था, उससे क्या सीख मिलती है, ऐसा कुछ हवाबाजी नहीं लिखना है। इसका मतलब ये है कि ये क्वेश्चन आपके फैक्ट पे भी उतना ही बेस्ड होगा जितना आपकी एनालिटिकल एबिलिटी पे, जितना आप उस फैक्ट को किस तरह से प्रोसेस कर पे दिखा सकते हैं। यानी कि फैक्ट गलत नहीं होने चाहिए, फैक्ट अधूरे नहीं होने चाहिए। इस तरह से आपको इस सवाल को हल करना है। जैसे कि भूमिका समझिए। भूमिका में देखिए, शहरी नियोजन को हड़प्पा सभ्यता के संदर्भ में ऐसे समझा सकते हैं आप कि पहले तो ये बताइए कि हड़प्पा सभ्यता में शहरी नियोजन कब मिला, कहाँ मिला, एक एक लाइन इसकी हो गई। उसके बाद उसकी प्रमुख विशेषताएं जिसे देख के आप भौचक्के रह गए थे, जिसे देख के आपको अचंभा महसूस हुआ था, आपको वो प्रमुख बातें इस भाग में लिखनी है। उसके इस सभी काम में तुम्हें 25 शब्द का प्रयोग करना है। 25 शब्द मतलब होता है लगभग 3 लाइनें। उसके बाद प्रमुख विशेषताओं को लिखना है, ठीक है। प्रमुख विशेषताओं का उस समय महत्व, वर्तमान में महत्व और समकालीन सभ्यताओं से आपको तुलना करनी पड़ेगी। तुम्हें ये 3 काम करने हैं 75 शब्दों में, ठीक है। तो उस प्रमुख विशेषताएं वही होगी, नल पानी का निकास जिस तरह से होता है वो लिखना है आपको। उसके बाद तुमको दुर्ग व्यवस्था लिखनी है, हायरार्की लिखनी है। इन सभी महत्वपूर्ण बातों को नोट कर देना है। उस बारे में तुम क्या सोचते हो उसके मतलब नहीं है, तो तुम इनको नोट कर दिए। उसके बाद तुम ये लिखे कि वर्तमान में इससे हमको ये सब देखने को मिलता है, वर्तमान में भी ऐसा ही मिलता है। उस हर एक टॉपिक के आगे एक पॉइंट पहले लिखे जैसे नल निकास, उसके बाद तुम लिखे कि नल निकास की व्यवस्था ऐसे थी, उसके बाद वर्तमान में भी ऐसे ही पाई जाती है, और उसके बाद आप लिखेंगे कि समकालीन सभ्यताओं में ऐसे कोई साक्ष्य नहीं मिले हुए हैं। इस तरह से एक पॉइंट होगा। इस तरह से आप कम से कम 3 से 4 पॉइंट 75 शब्दों में लिखेंगे।
उसके बाद तुम आओगे उपसंहार पे कि उन लोगों की शहरी नियोजन के प्रति मानसिकता थी कि वो शहर को स्वच्छ रखना चाहते थे, अपने स्वच्छता के प्रति कितने ही आसीन थे, वो एक ऑर्डर में बिलीव करते थे, एक क्रमबद्ध नियोजन में बिलीव करते थे। इस कारण से हमारी प्राचीन संस्कृति पर हमें गर्व है। इस तरह से तुमको उपसंहार में ये दिखाना है कि शहरी नियोजन उस समय बहुत महत्वपूर्ण था, हमें आज भी उसकी आवश्यकता है, हमें बहुत ही अच्छा लगा कि हम प्राचीन काल से ही इस पर ध्यान दे रहे हैं। इस तरह से तुम्हें इस पूरे क्वेश्चन को टैकल करना है। आराम से समझो, बार बार देखो, उसके बाद पुनः रिप्लाई करना। मुझे फ़ोटो चाहिए इस आंसर की अच्छे से, ताकि मैं तुम लोगों का क्वेश्चन और आंसर चेक करके तुम्हें बता सकूँ कि किस फैक्ट की कहाँ ज़रूरत पड़ रही है। अप्रोच इसी तरह से रखना, डेली को इस तरह की वीडियो आते रहेंगे। अब अगला क्वेश्चन एक देखो आया था, ये क्वेश्चन UPSC 2015 में आया है, 200 शब्द का है, साढ़े बारह अंक का। भारत की प्राचीन सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया और ग्रीस की सभ्यताओं से इस बात से भिन्न है कि भारतीय उपमहाद्वीप की परंपराएँ आज तक भंग हुए बिना परिरक्षित की गई हैं। इस पर टिप्पणी करनी है, ठीक है। तो पहले तो प्राचीन सभ्यता इंपॉर्टेंट शब्द है, ना कि केवल सिंधु सभ्यता नहीं लिखा गया है, प्राचीन सभ्यता लिखा गया है। प्राचीन मतलब एंशियंट। तुम लोग जो एंशियंट हिस्ट्री का सिलेबस पढ़ते हो ना, वो पूरे सिलेबस की बात हो रही है, केवल एक सिंधु घाटी मत उठा लेना जब आंसर लिखना। उपमहाद्वीप की प्रमुख परंपराएँ तुमको देखनी है कि कौन सी परंपराएँ हैं जो परिरक्षित की गई हैं, ठीक है। अब तुम जैसे कि उन परंपराओं में ट्रांसपोर्टेशन को तुम यूज कर नहीं सकते उतना आराम से, क्योंकि अब ट्रांसपोर्टेशन बहुत बदल गया है। जलमार्ग को यूज भले ही कर लो। तो इस तरह से जो परंपराएँ परिरक्षित लगें उन्हीं का यूज करना है, ठीक है। ये नहीं कि तुम लोग वो परंपराओं की बात करने लगो जो प्राचीन काल में तो विद्यमान थी पर अब उनका यूज नहीं होता है, ऐसा मत करना। दूसरी बात, हमें तीन जो है पर जो तीन जो सभ्यताएँ हैं उनके बारे में बात करनी है, मिस्र, मेसोपोटामिया और ग्रीस। इसका मतलब है कि तुम्हें इन तीनों के एग्जाम्पल का यूज करना है, ये नहीं कि केवल मिस्र का उठा लिए और ग्रीस को भूल गए, ऐसा मत करना। तीनों का यूज करना है और केवल टिप्पणी करनी है। अच्छी बात यह है कि ये क्वेश्चन बड़ा है और शब्द भी पर्याप्त 200 शब्द मिले हुए हैं तुम्हें। अब आओ भूमिका में। भूमिका 30, 40, 50 कितने भी शब्द ले लो, सभी सभ्यताओं का समय काल प्रभाव क्षेत्र तुम्हें बता देना है, चारों का। प्राचीन सभ्यता भारतीय उपमहाद्वीप लिखा हुआ है, एक बात दिमाग में रखना, उपमहाद्वीप मतलब अफगानिस्तान से लेके म्यांमार के आधे हिस्से तक।
ये पूरा उपमहाद्वीप में ही आता है, सब कॉन्टिनेंट जितना बड़ा है उसमें प्रभाव क्षेत्र में तुम एक हल्की बता दोगे कि प्राचीन भारत में हमारे यहाँ प्रादुर्भाव पाषाण काल से हुआ था, भीम के, जिसके हमें साक्ष्य भीमबेटका में मिलते हैं, विभिन्न भारत के उपमहाद्वीप के विभिन्न विभिन्न जगहों पर मिलते हैं। उसके बाद हमारे यहाँ वैदिक काल आया। इस तरह से हल्के हल्के तरीके से तुम बोलते चले जाओगे, एक दो लाइन या तीन लाइन में लगेगा, और उसके बाद तुम बाकी अन्य सभ्यताएं जो तीन दी हुई हैं उनको एक एक लाइन में निपटा दोगे। इस तरह से पांच लाइनें बनेंगी पचास शब्दों की, आराम से तुम इसमें प्रभाव क्षेत्र समझा दोगे, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। अब उसके बाद आओगे तुम परंपराओं की तुलना में। परंपराओं की तुलना में मैंने पांच पॉइंट जैसे लिखे हुए हैं जो तुम्हें 125 शब्दों में समझाने हैं। पहला संगीत है, शास्त्रीय संगीत, ढोल नगाड़े, सीटी, ये सभी सिंधु घाटी से मिल रही हैं, तब से अब तक चली आ रही हैं। रंगमंच की व्यवस्था भी बहुत पुरानी है हमारे यहाँ। पुराने काल में मेसोपोटामिया और मिस्र में जो संगीत की व्यवस्था थी अब वो नहीं है, ये तो मैं यहाँ से बताना है। ग्रीस में जो गायन वादन होता था अब वो भी नहीं रह गया है। तो इस तरह से तुम्हें एग्जाम्पल अपना उठाना है कि हमारे यहाँ क्या बचा है और वहाँ उन तीनों इलाकों में क्या हुआ करता था जो अब नहीं बचा है, क्या हुआ करता था जो अब नहीं बचा पर हमारे यहाँ बचा हुआ है। खान पान उठा लेना, हमारे यहाँ खान पान में चावल और गेहूं हमेशा से प्रमुख भोजन रहा है। मेसोपोटामिया और इन सब में थोड़ा बहुत बचा हुआ है पर अब उसमें काफ़ी परिवर्तन आ गया है क्योंकि भूमंड, क्योंकि क्लाइमेट चेंज काफ़ी पर्याप्त उन इलाकों में अब हुआ है। आध्यात्म उठा लेना, आध्यात्म के मामले में हम अपने सबसे पुराने ग्रंथों की बात कर लेना और हम प्रकृति पूजन जिस तरह से करते हैं और योग की परंपरा जिस तरह हमारे यहाँ जुड़ी हुई है वो भी जोड़ते रहना। जो प्राचीन काल में मेसोपोटामिया वहाँ जो आध्यात्म रहा होगा अब उसका कोई वर्जन वहाँ नहीं मिलता है। ग्रीस में अभी आध्यात्म जो भी रहा होगा वहाँ नहीं मिलता है। पहनावा, पहनावे में तुम लोग आभूषण में चले जाना और धोती और साड़ी में चले जाना। वहाँ जैसे जो पहनावा प्राचीन काल में था तुमको पता होने चाहिए मिस्र, मेसोपोटामिया और ग्रीस में। और शहरीकरण, इसमें तुम लोग अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में जैसे नहीं बताया था शहरीकरण के बारे में, तो तुम लोग वहाँ से शहरीकरण से उठा लेना कि हमारे शहरों की नियोजन में जल निकासी विकासी पहले से चल रहा है, मिस्र मेसोपोटामिया में ऐसा कुछ नहीं था। इस तरह से तुम लोगों को पॉइंट लेना है और इन तीनों जो मिस्र, मेसोपोटामिया और ग्रीस की सभ्यताएं हैं उनसे तुलना करते हुए दिखाना है कि उनके यहाँ वो खत्म हो गया है, हमारे यहाँ किसी ना किसी रूप में वो चल रहा है। टिप्पणी कीजिए का अर्थ ये नहीं है कि कारण बताइए। उसके बाद ऑब्वियसली भारतीय सभ्यता पर ये परिरक्षित की गई है जिससे हमें कई लाभ मिले, हमारी समाज समावेशी हो गया है, इसीलिए हमारे यहाँ जितने भी लोग बाहर से आए उनको भी बाहरी फील नहीं होता है। इस तरह से हमें अपनी सभ्यता पर गर्व है, अनेकता में एकता वगैरह वगैरह। पच्चीस शब्दों में हल्की सी लाइन लिख के आगे बढ़ जाना। <coughs> इस तरह से तुम लोगों को इस सवाल को और इस तरह के सवालों को टैकल करना है।
ठीक है, चर्चा कीजिए। सबसे पहले तो यही देख, चर्चा का मतलब होता है कई प्रकार के बिंदु होने चाहिए, विभिन्न पॉइंट ऑफ व्यू, विभिन्न दृष्टिकोणों को आपस में मिला के बात करनी है, केवल एक तरह से बात नहीं करनी है। अगर पिछले क्वेश्चन में चर्चा कीजिए होता तो हम सती प्रथा भी बोलते कि सती प्रथा भी हमारे यहाँ काफ़ी समय तक परिरक्षित ही रही थी, वो भी आगे चल के बढ़ती रही थी, अब जाके ख़त्म हुई है, वो एक बुरी बात होती, पर वो टिप्पणी थी, टिप्पणी में नेगेटिव नहीं लिखना होता है, चर्चा कीजिए में आएगा। चलो आओ, सिंधु घाटी सभ्यता की नगरीय योजना और संस्कृति ने किस सीमा तक वर्तमान युगीय नगरीकरण को निवेश इनपुट दिए हैं, चर्चा करो। तो किस सीमा तक वर्तमान नगरीकरण को निवेश दिए गए हैं, अब देखो आओ, अब इसके प्रमुख बिंदु क्या हैं। नगरीय योजना के साथ साथ संस्कृति भी लिखा हुआ है। वर्तमान केवल नगरीकरण की बात करनी है, ना कि सभ्यता और संस्कृति की। क्या क्या इनपुट मिले हैं, क्या क्या तुम्हें ऐसा लगता है जो उस समय से चला आ रहा हो या उस समय से सीख के हमने किया हो, उस पर हमें चर्चा करनी है। ठीक है, भूमिका में तुम वही लिखोगे। नगरीय योजना और संस्कृति को चूंकि समझाना है तो 50 शब्दों में लिखना है, तो इसका मतलब नगरीय योजना तो यहाँ ऐसे करके लिखना है, नगरीय योजना भी है और नगरीय संस्कृति को भी समझाना है कि नगरीय संस्कृति कैसी थी उस समय की और नगरीय योजना कैसी थी। तो मैं पहले उसको 50 शब्दों में समझा देना है। ठीक है, उसके बाद अच्छा नगरीय योजना और संस्कृति में लिखोगे क्या क्या? योजना में तो तुम लिख दिए नगर निर्माण कैसे होता था, संस्कृति में आओगे कि दो नगरों में किस तरह से आपस में वार्तालाप व्यापार होते थे, उनका प्रशासन कैसे चलता था, आम जनता की दिनचर्या किस तरह से डिसाइड होती थी, प्रमुख प्रमुख व्यापार क्या थे, प्रमुख पेशे क्या थे, संस्कृति में वो सब आएगा। मुख्य भाग बिंदुओं को समझाना है जो आज भी चले आ रहे हैं, जिसमें देखो सबसे पहला जल निकासी की व्यवस्था है, जलमार्गों की व्यवस्था है, भवन निर्माण में देखो पक्की ईंटों का प्रयोग तब से हो रहा है, शहरी जीवन शैली में देखो नृत्य संगीत है, विभिन्न प्रकार के जो पेशे हैं वो एक ही जगहों पर निवास करते हैं। जैसे गुजरात में हमारे देख लो तुम लोग, जो हीरे के कारोबार हैं वो एक ही जगह फैले हुए हैं, बनारस में साड़ियों का कारोबार एक ही स्थान पे सिमट के चुका है। इस तरह से आप लिख सकते हो। ऊंच नीच, अब चूंकि चर्चा करनी है तो थोड़ा गलत भी उठाना पड़ेगा एक बार। ऊंच नीच हमें सबको पता है कि वेदिका जो कहा जाता है, ये जो नगर थे सिंधु घाटी सभ्यता के, वो वेदिका के ऊपर बसे हुए थे, उठी हुई सपाट भूमि पे, जिसमें बीच में होते थे बढ़िया बड़े लोग, जो उसके नेता या पुजारी या तुम उस समय के व्यापारी या जो भी बोलो, वो रहते थे, और उसके चारों ओर रहते थे आम लोग। ये बात आज भी सत्य है। हर शहर में एक पौश इलाका होता है, हर शहर में एक इलाका होता है जहाँ उस शहर के अमीर रहते हैं, नॉर्मल लोग आज भी रहते हैं। ये जो ऊंच नीच की व्यवस्था है शहरीकरण में, ये तब भी थी और अब भी है। इस तरह से तुमको 125 शब्दों में इन पांच लोगों को समझाना है।
सिंधु घाटी की महानता तब भी, उपसंहार में तब भी महानता ही दिखानी है और वर्तमान में उपयोग समझा के आगे बढ़ जाना है। इसमें भी तुमके कितना 200 शब्द थे 175 हो गए 25 शब्द में इसको भी दे देना। तो मैं इस तरह से इसको अप्रोच करना है। 25 शब्द का मतलब होता है लगभग तीन लाइनें, ठीक है? तो इतना ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है। देखो, जब हम प्रिपरेशन करते थे तो हमसे हमारे टीचर यही बोलते थे कि कभी भी एक पॉइंट के डीप में घुस के क्वेश्चन आंसर मत लिखना, तुम बाकी पॉइंट जब बल्कि अधिक से अधिक पॉइंटों का यूज़ करना। जब मैं answer writing बहुत पहले करता था तब मुझसे मुझे दिक्कत यही आ जाती थी कि जलमार्गों के बारे में मैं लिखता ही चला जाऊंगा, दो तीन पचास शब्द लिख गए तो फिर एक ऊंच नीच वाला पॉइंट हटाना पड़ जाएगा क्योंकि शब्द सीमा फंस जाती है और पेपर भी उतना बड़ा नहीं आता है कि ज़्यादा लिखो और क्वेश्चन ना छूटें। तो मेरे टीचर जो है शिवांशु सर थे, हम तो उन्हीं से पढ़े हैं, उन्होंने यही कहा था कि हमेशा पॉइंट की अधिकता पर रखना, जो हम सुनने में लगेगा कि ये तो बहुत छोटी सी बात कर रहे हो, एक से अधिक से अधिक पॉइंट लिख दो वन लाइनर, ऐसा कैसे चलेगा, पर असल में नंबर वैसे ही मिलते हैं। तो तुम लोग पॉइंटों की संख्या दिमाग में रखना, तीन तीन लाइन में इन सबको आगे बढ़ा देना, समझ के काम हो जाएगा। आज की वीडियो में इतना ही रहेगा। अब आप लोग जो है मुझे अपने आंसर को लिख के फ़ोटो भेजिए, मैं उसको चेक करूँगा। Thank you very much. जय हिंद।